यहां मौजूद एक महिला ने पूछा है प्रणाम सद्गरू मैं सुभा छे बजे उठती हूँ आफ कीजिए मैं सुभा छे बजे उठती हूँ जल्दी से खाना बना कर बच्चों को तयार करके साड़े आठ बजे ऑफिस के लिए निकल जाती हूँ शाम को साड़े छे बजे घर आती हूँ फिर बच्चों को फ्रेश करना खुद फ्रेश होना पूजा करना खाना बनाना हूमवर्क और फिर सोना ऐसी व्यस्त दिन चर्या के बीच मैं योग को अपने जीवन में कैसे फिट कर सकती हूँ आप छे बजे उड़ जाती है और रात को जिस भी समय आप सोने को जाती है आपका दिन बहुत व्यस्त रहता है तो योग करने के लिए समय कहां बचा आपके पास खाने के लिए समय है गपे मारने के लिए समय है अपना काम करने के लिए और हर चीज की देखभाल के लिए सम ये रवेया हर समय खुद को एक बलिदान देने वाला सिद्ध करने की कोशिश है मेरे पास खुद के लिए समय नहीं है मैंने खुद को दूसरों के लिए समर्पित कर दिया है लेकिन आप उन्हें क्या दे रहे हैं आप अपनी चिंता, अपनी चिड, अपना तनाव अपने बच्चों को दे रहे हैं है ना अगर आपको सचमुच, सचमुच अपने बच्चों की चिंता है अगर आपको वास्तव में अपने बच्चों की चिंता है तो खोशी और प्यार का महाल बनाए रखना उनके विकास के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है उन्हें चमकदार जूते देना नहीं, उन्हें अच्छे कपड़े देना नहीं, उन्हें वीडियो गेम देना नहीं। और दुनिया जहान की दूसरी चीजें देना महत्वपूर्ण नहीं है। उनके हिर्द गिर्द एक खुशी और प्यार भरा माहौल बनाए रखना, हर दिन, हर पल, ये कहीं ज्यादा महत्वपूर्ण है, उन्हें वो बक्वास चीजें देने के बजाए जो आप उन्हें दे रहे हैं, है कि नहीं। तो जीवन के बारे में आपका फोकस क्या है? अगर आप अपना काम और बच्चों की देखरेक वगरे सब कर सकते हैं, तो कीजिए, अगर नहीं कर सकते हैं, तो उतना ही कीजिए, जितना आपसे होता है, हर इंसान केवल उतना ही कर सकता है, है ना? आप दुनिया में हर चीज़ करना चाहेंगे, तो आप निश्चित रूप से पागल हो जाएंगे, आप कितना काम कर सकते हैं, यह हर इंसान को खुद को तै करना होता है, हो सकता है कि कोई सुबह छे बज़े उटकर यह सभी काम खुशी-खुशी कर ले, कोई दूसरा ऐसा नहीं कर पाता, उसी के अनुसार उन्हें अपने जीवन को व्यवस्थित करना होगा, है ना, आपने ये सारे काम अपने हाथ में लिए, इसलिए नहीं क्योंकि आप यही करना चाहते हैं, आप किसी दूसरे की तरह बनने की कोशिश कर रहे हैं, यही आपकी पूरी समस्या है आप वो सब पाना चाहते हैं जो दूसरों के पास है, बिना जाने कि आपको वाकई उसकी जरुरत है या नहीं, इतना कुछ करके आपने जो भी कमाया है, आपके बच्चे, आपके पती, आपकी पतनी और कुछ, अब आप इनका आनन नहीं ले पा रहे हैं, तो आपको इस इनके बुनियादी तत्वों पर एक बार फिर गौर करें, है कि नहीं, आपने पढ़ाई की, नौकरी खोजी, शादी की, बच्चे पैदा किये, ये सब क्यों किया, क्योंकि आपको लगा कि इस से आपको खोशी मिलेगी और आपका भला होगा, है कि नहीं, पर अब वही अगर ऐसा है, तो आपको इस पर गौर करना चाहिए, अगर आप से ये सब नहीं संभल रहा है, तो शाहिद आपको इसे छोटे स्तर पर लाना होगा, अगर आप अपनी क्षमताओं को बढ़ा सकते हैं, तो आपको वो जरूर करना चाहिए, अगर आप दिन में 30 मिनिट का भ ये होगी, कि आपके नींद के घंटे कम हो जाएंगे, अभी अगर आप दिन में 8 घंटे सोते हैं, तो इसका मतलब आप अपने एक तिहाई जीवन सोते हुए बिता रहे हैं, अगर आपका मन और शरीर ज्यादा ऊर्जवान और सक्री हो जाते हैं, तो आपके नींद के जाने के 3-4 घंटे ज्यादा मिल जाएं, तो ये बहुत बड़ी बात होगी, अना? इसके अलावा, अगर आपका शरीर और मन थोड़े और व्यवस्तित होते हैं, तो आप देखते कि मैंने लोगों के साथ ये भी पाया है, कि योग की आसान सी प्रक्रिया से 6-8 हफते में ही ज्यादा तर लोगों की ख्रमता का स्तर ऐसा हो जाता है, कि वो जिन कामों को 8 घंटे में करते थे, उन्हें वो अब 3-4 घंटों में आसानी से कर लेते हैं, सिर्फ इसलिए, क्योंकि अगर आप दिन के दौरान खुद पर गौर करें, मान लेते हैं, कि हम आपके पूरे दिन से कहिए कि वो आपका वीडियो बनाएं, आपकी जानकारी के बिना, आप देखेंगे कि आप कितनी सारी गैर जरूरी चीजें करते हैं एक दिन में, अगर आपका मन ज्यादा विवस्थित हो जाए, तो ये फिजूल की बाचीत, ये फिजूल की हरकतें और ये बेकार की सार समय होगा, आपके पास जीने के लिए 24 घंटे हैं, इन्हें 26 घंटों में बदलने की जरूरत नहीं है, 24 घंटे काफी हैं, 24 घंटों में हम बहुत कुछ कर सकते हैं, अगर हम एक विवस्थित और केंदरित इंसान बन जाते हैं, तो 24 घंटों में हम बहुत काम कर सकते हैं, अ आपको लगेगा कि समय नहीं है, आप में से अधिकतर लोग व्यस्त नहीं है, आप बस व्यर्थ के विचारों में उलजे रहते हैं, है ना? है कि नहीं? दिमाग में गहरी उथल पुथल चलती रहती है, जिस भी महिला ने सवाल पूछा है, आप कृपया दिन में आदे घंटे का समय जरूर दीजिये, सुबह साढ़े पांच बजे उठ जाएए, और आप पाएंगी कि अचानक आपके जीवन की क्वालिटी में बड़ा बदलाव जाएगा, यही बात मत दोहराते रहिए कि मेरे पास समय नहीं है, समय निकालिए और देखिए, इसका बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा